My dear, कैसे हैं आप सब? आप सबका RUWEZ CLASSES में स्वागत है। आज हम लोग क्लास टेन हिस्ट्री, ठीक है, चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है भारत में राष्ट्रवाद। मैं आज आप लोगों के सामने जो प्रश्न लाया हूँ ना, वो बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और ऐसे प्रश्न बिहार बोर्ड पूछता है, और वो इसीलिए पूछता है, वो जानना चाहता है कि बिहार बोर्ड का बच्चा किस तरह का तैयारी करता है। इसीलिए बिहार बोर्ड के बच्चों को इस तरह की तैयारी करवाने के लिए अक्सर ऐसे प्रश्न पूछते हैं। तो चलिए मैं आपके सामने प्रश्न को रख रहा हूं और आप देखिए प्रश्न क्या है। कहता है कि प्रश्न में ध्यान से देखिएगा, प्रश्न यहाँ दिया हुआ है क्या कि Me Kisan Aandolan पर एक टिप्पणी लिखिए। कहने का थॉट क्या है कि बिहार में जो किसानों के साथ, जो बिहार में जो किसान जो आंदोलन जो हुआ था, तो उसके ऊपर एक टिप्पणी लिखिए, यानी कि उसके बारे में कुछ लिखिए और थोड़े शब्दों में लिखिए, और उसकी जो है सारांश भी अच्छी होनी चाहिए, और उनके जो भी जो भी घटनाएं घटी हैं वो सारी घटनाएं इसी टिप्पणी के अंदर आप दर्शाइए। और कोशिश रखें कि वो सारी बातें लिखें जो बहुत ही महत्वपूर्ण और वो सारी चीज़ें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट हो, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, और जो एग्ज़ाम जो एग्ज़ाम देने वाला बच्चा जो एग्ज़ाम दे के और जो कॉपी चेक करने वाला हो, जो शिक्षक यानी जो कॉपी जो चेक करते हैं, वो चेक करने के बाद उसको ये पता चल जाए कि भाई बच्चे ने जो है Me Kisan Aandolan पर जो टिप्पणी लिखा है वो बहुत ही सुंदर और अच्छी इस ढंग से लिखा है। तो I hope कि ऐसे बातों पर अगर आप ध्यान रखोगे तो आप लोगों को अच्छे मार्क्स आने की चांसेस रहेगा। ठीक है, तो जो मैं आपके सामने जो प्रश्न रखा हूँ वो प्रश्न बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो देखिए क्या कहता है, Me Kisan Aandolan पर एक टिप्पणी लिखिए। असल में हुआ था क्या कि बिहार के किसान जो है बहुत परेशान थे। किस मैटर को लेकर के, वो आपको मैंने आपको चंपारण सत्याग्रह आंदोलन में मैंने बताया था कि वहां पर ऐसा ऐसा हादसा हुआ था जिस वजह से इस तरह की घटनाएं वहां घटी थी, और उस तरह की इतनी बड़ी परेशानी हो गई थी जो अंत में जो है महात्मा गांधी जी आए थे और इसमें इस आंदोलन में अंग्रेजों के खिलाफ में जो है क्या किए, वो आंदोलन छिड़े थे। और ये आंदोलन होने का सबसे बड़ा कारण क्या था कि बिहार के किसानों को तीन कठिया प्रणाली में लागू कर दिया गया था और कहा था कि आपको तीन की जो जो बीस यानी कि बीस कट्ठे जमीन है, अगर बीस कट्ठे जमीन है तो उनमें आपको तीन कट्ठे पर आपको जो है नील की खेती करनी है और बाकी जो है सत्रह कट्ठे जो आपके बचते हैं उनमें आपको जो है क्या करनी है, यानी कि वो अपनी फसल के अपने अकॉर्डिंग जो भी फसल आप लगाना चाहते हैं वो आप फसल लगा सकते हैं। लेकिन सवाल यह ये उठता है कि ऐसा क्यों हुआ? तो नील की खेती करने से किसान इसलिए डरते थे क्योंकि नील की खेती जो है वो भूमि को क्या करते थे, वो बंजर बना देते थे। भूमि को क्या बना देते थे, वो बंजर बना देते थे। तो ऐसे हालात से बचने के लिए महात्मा गांधी ने अंग्रेजों के खिलाफ में एक आंदोलन छेड़ा और कहा कि नहीं, ये गलत है, किसानों के साथ ऐसा होना सही नहीं होगा। तो आइए सबसे पहले इसके बारे में पूरा डिटेल समझते हैं। तो देखो, प्रश्न में क्या कहता है कि बिहार में नील के उत्पाद यानी खेती से किसानों की हालत बहुत बुरा हो चुका था। नील की खेती करने के कारण से ही किसानों की हालत क्या हो गया था, बहुत बुरा हो गया था, बुरी बहुत बुरी स्थिति में वो पहुंच चुका था। और सन और साथ ही साथ उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में जब इस तरह की हालात से जूझ रहे थे, परेशान हो रहे थे, तब किसानों ने अपने क्रांतिकारियों से, जो उनके लीडर हुआ करते थे, उनसे कहा कि आप जो है महात्मा गांधी से मदद मांगिए और अंग्रेजों के खिलाफ में जो है यहाँ पर एक जो है यानी आंदोलन छेड़ना ही होगा, तभी शायद अंग्रेज अपनी कानून की हरकतों से बाज आएंगे। तो क्या हुआ कि उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में गांधी जी ने चंपारण सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत की और वो क्या किया कि सत्रह उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में गांधी जी ने चंपारण में सत्याग्रह आंदोलन शुरुआत की। मैंने आपको पहले भी बताया था कि सत्याग्रह चंपारण सत्याग्रह आंदोलन मैंने बताया था, ये क्या है, किसान आंदोलन है, तो किसानों से जुड़ी हुई बातें हैं। तो अब सवाल यहाँ उठता है कि जब ये आंदोलन चलाया गया तो अंग्रेजों को इस बात के लिए राजी होना पड़ा। ठीक है, ब्रिटिश सरकार को अंततः, यानी ब्रिटिश मतलब अंग्रेज सरकार को, कहता है कि ब्रिटिश सरकार को अंततः किसानों की मांग माननी पड़ी। जो किसानों ने मांग रखी थी वो उस मांग को उसको मानना ही पड़ा। ठीक है, और दूसरी बात क्या हुआ कि किसान अब, यानी किसान जो है अब अपने अधिकार, यानी किसान अब अपने अधिकारों को लेकर जागरूक हो चुके थे। अब उस पे किसी तरह का कर या किसी तरह के बंदिश या उसके ऊपर किसी तरह की, यानी कि क्या होगा, जुल्म नहीं होगा, किसी तरह के उसको लगान नहीं भरेंगे, क्योंकि वो वहां पर वो जीत चुके हैं। ठीक है, अब आगे की बात सुनिए।
तो ये थी बिहार किसान आंदोलन। तो अगर आप बिहार किसान आंदोलन के बारे में अगर आप इतनी भी अच्छे से सजावट से लिख देंगे तो I hope कि आपके नंबर नहीं कटेंगे, ठीक है। अब मैं आपको इसके कुछ मोस्ट जो नोट पॉइंटेड है वो जानना भी आपके लिए जरूरी है कि कौन-कौन सी जगह में कहाँ-कहाँ किसान जो है संगठन जो हुई थी तो कहाँ-कहाँ हुआ था, वो जगह के बारे में जानना जरूरी है, जो कि बिहार में दो जगह पे हुआ था, बिहार में दो जगह पर। आइए सबसे पहले मैं बताता हूँ क्या पहला पॉइंट है। देखिए नोट पॉइंट में है कि बिहार में 1922 से 1923 में मुंगेर में शाह मोहम्मद जुबेर के देखरेख में किसान सभा का गठन हुआ था। कहां पर? मुंगेर में। याद रखिएगा मैं बात किससे कर रहा हूं, मुंगेर। और ये बिहार के अंदर ही मुंगेर है और ये मुंगेर की बात कर रहा हूं। और दूसरी बात, दूसरा तो ये तो हुआ ही, तो कब हुआ था? 1922 से 1923 में, कहां पर? बिहार के मुंगेर में। और अगर ऑब्जेक्टिव में आप उससे पूछ सकता है कि बिहार में 1922 से 1923 में मुंगेर का जो किसानों का यानी कि जो गठन किया था तो किसने किया था, तो आप जवाब में दे दीजिएगा क्या कि शाह मोहम्मद जुबेर। या फिर वो पूछ सकता है कि शाह मोहम्मद जुबेर कहाँ के रहने वाले थे, तो आपको बताना होगा मुंगेर। या फिर सब ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है कि शाह मोहम्मद जुबेर के देखरेख में यानी कौन सी ईस्वी में हुई थी, तो ऑप्शन में ये दे सकता है कि 1922 से 1923, ऐसा पूछ ले तो याद रखिएगा बोल सकता है कि बिहार में शाह मोहम्मद जुबेर के नेतृत्व में कौन से यानी कि कौन सी ईस्वी में यानी क्या हुआ आंदोलन यानी किसानों का संगठन हुआ था, तो याद रखना 1922 से 1923। ऐसे भी ऑब्जेक्टिव आपको पूछ के कंफ्यूज कर सकता है, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट और प्रश्न देखते हैं इसमें। तीसरा नोट पॉइंट में क्या है, दूसरा कि स्वामी सहजानंद यानी कि सहजानंद ने 1928 से 1929 ईस्वी में बिहटा में किसान सभा का गठन किया। बिहटा यानी बिहार के अंदर ही एक जगह है जहां पर उसने किसानों का संगठन भी किया। चलिए अब तीसरा नोट एक पॉइंट और देख लीजिए। 11 अप्रैल 1936 ईस्वी को लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का यानी गठन किया। ये भी बात आप याद रखिएगा। तो कहने का मतलब है कि जो किसान आंदोलन के बारे में जो मैंने आपको अभी जो बताया, ठीक है, जो किसान आंदोलन के बारे में बताया तो वो आपको टिप्पणी लिखना। और मैंने ये नोट पॉइंट में जो तीन बातें, जो एक जो एक नोट यहाँ बताया, दूसरा नोट मैंने आपको यहाँ बताया और तीसरा नोट ये जो बताया, ये बहुत इंपॉर्टेंट था, इसीलिए मुझे लगा कि आप लोगों को बता देना चाहिए कि कौन कहाँ किसका ये किसान का गठन कैसे हुआ था, कौन किस सभा का मालिक था, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लोग मेरी वीडियो को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो और अपना कमेंट में जरूर लिखना, ठीक है। तो चलिए आप मेरे जो प्रश्न जो मैंने आप लोगों के सामने रखा था, पहले आप उस प्रश्न का स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
ठीक है, ले लिए। चलिए, यानी आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले चुके हैं। चलिए अब आगे नेक्स्ट इसका दो और पॉइंट है, आप इन दोनों का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, तब तक के लिए जय हिंद।